चुटी चुटी कहानिया शिखातीं बड़ी बड़ी बातें आज की कहानी एक शराबी की है शराब पीने यादत पढ़ गई पीते थे पीते थे और पीते थे बच्चे परेशान पत्नी परेशान घर के सारे सर्देश से परेशान तो एक दिन पत्नी को बहुत गुस्सा आया चिड़ गई और चिड़ करके बोली आपको थोड़ी शर्म करनी चाहिए आपके बच्चे इतने बड़े हो गए हमारे बच्चे इतने बड़े हो गए बच्चे समझदार हो गए घर पे ठीक से खाने पीने को नहीं है घर का खर्चा बढ़ रहा है हमारे पर करज भी बढ़ रहा है माता जी और पिता जी बुड़े हो गए उनके दवादारू के पैसे हम नहीं जुड़ा पाते है और एक आप है कि दिन भर शराब की बोतल अपने पॉकेट में लिए गुमते है पती महदै ने पत्नी को देखा और बोले शराब की बोतल को पॉकेट में ले करके नहीं चलू तो तुम्हारी क्या इच्छा है कि मैं मुँपर हक्तर के चलू कहानी शब्दों को पकड़ने की है जब हमें काम नहीं करना होता है और जब हमें काम लकारात्मक करना होता है तो हम शब्दों को पकड़ते हैं अर्थ को नहीं पकड़ते बहुत बार हम बहुत सारी बहस करते हैं और शब्दों की बहस करते हैं अर्थ की बहस नहीं करते शब्दों के भीतर जो अर्थ चुपे हैं उसी गहराई में जाने की चरुवत है शब्दों को पकड़ करके shallow thinking छिचले सतह की सोच को हमें छोड़ना होगा जब तक हम अर्थ की गहराई में नहीं पहुंचेंगे तक तक हमारी wisdom नहीं बढ़ेगी हमारी सुबुद्धी नहीं बढ़ेगी 365 कहानियों के इस दौर में अगली कहानी में फिर मिलते हैं नमस्ते